दिल्ली पुलिस और मीडिया के बीच प्रेंडली मैच का आयोजिन किया गया जिसमें एक ताकत संदेश दिया मीडिया ने टोस जीत कर पहले बन लिवाजी करते हुए 264 रन बना कर दिल्ली पुलिस के समख 265 रन जीत का लक्से रखा जिसका पीछा करते हुए दिल्ली पुलिस मातर 20 ओवर में लगबख 200 रन ही बना पाई और मीडिया के खाते में असानी से मैच आ गया दिल्ली पुलिस उपायुक्त अजित कुमार सिंगला ने बताये कि इस तरह के मैचों का आयोजन होते रहना चाहिए ताकि मीडिया और पुलिस के बीच अच्चे संबंद बने रहें समाज में किसी भी परकार की एप रिये घटना होती है तो दिल्ली पुलिस वे मीडिया मिलकर उसे ठीक करने का प्रियाज करें वही एडिसनल डीसीपी आरपी मीरा ने बताये कि इस मैच के जरिए ये संदेश दिया है कि पुलिस और मीडिया समय समय पर एक दूसरे की मज़द करते रहते हैं मीडिया टीम के कप्तान चिराक कोटी ने मीडिया से बात करते हुए पताये कि यह मैच एकता और रिस्तों में मदूर्ता के लिए खिला गया जिसमें एकता की जीत हुई आप खुद सुनिए और हमारी जो मीडिया और पुलिस दोस्ती है वो काम्याब रहे और हम ऐसे 2018 में भी यसी आगे बढ़ते रहें जैसे 17 में अच्छे मजबूस रिष्टे के साथ दिल्ली पुलिस ने कादम रखा है ताकि हम मीडिया की साथ मिलके इस अलाके में क्राइम कंट्रोल में और आप सी साथ बावना में काम्याब हो जाए यह दोनों मीडिया और दिल्ली पुलिस और करीब लाने के लिए था हम लोग आपसमें मिलते रहते हैं जब भी फ्रेंस होती है आप लोगों से मलाकात होती है अब के भी मुलाकात होती है इसको एक फैली मैच के तोर पे खेला गया और इ मैच था और मैं गॉंग्रेचुलेट करना चाहूंगा नॉर्थ इस जिस्टिक को जिन्होंने मैच और मैच और मैच और क्रिकेट है हार जीत तो किसी की भी होती है वो कोई परक में बढ़ता लेकिन सबसे अच्छी बात ही रही किए कि गुड रलेशनिशिप ड़लेप करने कि असंबह भी था क्योंकि 256 से उपर स्कोर था लेकिन फिर भी यह कहा जाए कि अच्छा चीज इस मैच में उत्तरपूर्वी जिले के साथ साथ सभी डिस्टिक के एसीपी तथा दिल्ली पुलिस के अधिकारी मौजूद रहे मीडिया की और से दिल्ली आस्तक के रिपोर्ट कि अधिका रिए इस दिल्ली आस्तक बाइ़ पद्यवी झाल करेंवाद कि अधिकारी मौजब गारी मौजब ऑर से भी प्या दिल्म के तझा विल्ली आस्तक के रिया कर दो कर दो